स्वागत है फिर से एक मजेदार Tech News वाली वीडियो में गाइस। इस वीडियो को बिना किसी देरी के जल्दी से शुरू करते हैं, बिल्कुल आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। सबसे पहले यहाँ पे जो न्यूज आ रही है गाइस वो आ रही है सैमसंग गैलेक्सी टैब की तरफ से। सैमसंग गैलेक्सी जो टैब है 2024 अक्टूबर को रिलीज होगा और यहाँ पे जो सैमसंग प्रोसेसर यूज करने वाला है डायमेंसिटी 9300 प्लस, ठीक है। अभी यहाँ पे कंपनियां क्यों ये प्लस अल्ट्रा वाला पता नहीं क्यों डाल रही है, वो कस्टमर को कंफ्यूज कर पाए वैसा ही सोच रहे हैं I think, क्योंकि यहाँ पे प्लस और अल्ट्रा से इतना कोई फर्क नहीं पड़ता है, सेम वही परफॉर्मेंस देता है जो नॉर्मल प्रोसेसर का जो वर्जन होता है वही देता है। और फिर सिर्फ यहाँ पे प्लस और अल्ट्रा लगा के थोड़ा सा लोगों को दिखाने की कोशिश करते हैं कि भाई प्रोसेसर है वो थोड़ा सा नया है। बट यहाँ पे जो गाइस ये प्रोसेसर है वो डायरेक्टली कम्पीट करता है स्नैपड्रैगन 8 जेन जो 3 है, ठीक है, उसको डायरेक्टली कम्पीट करता है और उसी तरीके की परफॉर्मेंस आपको मिलेगी इस प्रोसेसर से, उस तरीके का प्रोसेसर है। और ये जो S10 series वाले जो टेबलेट है उसमें आपको देखने मिलेगा और इसमें अलग अलग आपको वेरिएंट देखने मिलेंगे। अभी तो गाइस देखिए जो सैमसंग के S10 series वाले जो टेबलेट होते हैं वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी के, बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देने वाले होते हैं। तो अभी के टाइम पे सिर्फ यहाँ पे प्रोसेसर के बारे में ही बताया गया है कि जो बातें हैं वो लीक हुई है। अभी इससे ज्यादा कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में बात होती है तो वो भी मैं आपको आगे के वीडियो में अपडेट देता रहूंगा। अभी बात करते हैं गाइस यहाँ पे वीवो की। तो वीवो के V14 and V14 Pro बहुत ही जल्द इंडिया में लॉन्च हो जाएंगे। देखिए गाइस ग्लोबली है वो लॉन्च हो गए हैं, बट अभी बहुत जल्द इंडिया में भी अवेलेबल हो जाएंगे। प्राइस के बारे में कुछ बात नहीं आई है बाहर। यहाँ पे क्या क्या स्पेसिफिकेशन रहेगा Vivo V14 में वो यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे जो सिर्फ नॉर्मल Vivo V14 है इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो आपको स्नैपड्रैगन 7 जेन 3 का सपोर्ट देखने मिलेगा और यहाँ पे एट जीबी वाला वेरिएंट है वो आपको देखने मिलेगा, आपको बारह जीबी वाला वेरिएंट भी देखने मिलेगा। और इसके कैमरा स्पेसिफिकेशन बात करें पचास पचास मेगापिक्सल के दो कैमरे आपको यहाँ पे बैक साइड में देखने मिलेंगे, जिसमें कि मेन कैमरा और अल्ट्रा वाइड कैमरा दोनों आपको पचास पचास मेगापिक्सल के देखने मिलेंगे। फ्रंट कैमरा है वो भी आपको पचास मेगापिक्सल का देखने मिलेगा। डिस्प्ले की बात करें 6.78 की सुपर एमोलेड डिस्प्ले आपको देखने मिलेगी 120 हर्ट्ज के साथ और 5500 एमएच की आपको इसमें बैटरी देखने मिलेगी। ये जो सारी बातें है वो वीवो 14 के बारे में बाहर आई है। जो Vivo V14 है उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात हुई है। वैसे ग्लोबली लॉन्च हो गया है तो उसके स्पेसिफिकेशन I think same हो गए, बट पता नहीं इंडियन वर्जन में बहुत बार ऐसा होता है कि स्पेसिफिकेशन है वो चेंज हो जाते हैं। अभी यहाँ पे इंडिया में लॉन्च होते हैं और किस प्राइस में लॉन्च होते हैं वही देखने वाली बात। अभी गाइस यहाँ पे जो आईक्यू के बारे में मैंने कल बात की थी कि आईक्यू 13 बहुत जल्द लॉन्च हो सकता है हमारे इंडिया में, कुछ स्पेसिफिकेशन है उसके बारे में और ज्यादा बात की गई है। कल मैंने आपको कहा था कि सिर्फ यहाँ पे इसके प्रोसेसर के बारे में और यही बातें की गई थी, बट किस प्राइस में आएगा वो यहाँ पे पूरी तरीके से बात नहीं हुई थी। तो आज यहाँ पे बात आ गई कि किस प्राइस में हमको देखने मिलता है। तो गाइस देखिए स्नैपड्रैगन 8 जेन 4 वाला जो प्रोसेसर है बिल्कुल लेटेस्ट वाला प्रोसेसर जो अभी तक दूसरे कोई भी Mobile में नहीं आया, वो प्रोसेसर के साथ ये लॉन्च होगा। उसके साथ साथ यहाँ पे 6000 एमएच की बैटरी देखने मिलेगी। उसके अलावा यहाँ पे जो 2K OLED display यहाँ पे 120 हर्ट्ज डिस्प्ले है वो आपको देखने मिलेगी, मतलब कि साथ में परफॉर्मेंस भी तगड़ी, डिस्प्ले भी आपको तगड़ी देखने मिलेगी। उसके अलावा यहाँ पे 100 वोल्ट का फास्ट चार्जिंग का भी आपको सपोर्ट देखने मिलेगा। और यहाँ पे ट्रिपल कैमरा जो सेटअप है वो तीनों कैमरे है वो 50 मेगापिक्सल के आपको देखने मिलेंगे। टेलीफोटो कैमरा के साथ अल्ट्रा वाइड कैमरा और जो मेन कैमरा है वो तीनों आपको 50 मेगापिक्सल के सेटअप के साथ देखने मिलेंगे। और इसकी जो प्राइस है वो सच बताऊं ना तो बहुत ज्यादा एग्रेसिव रखी गई है। पचपन हजार में ये Mobile आपको मिल जाएगा। हमारे इंडिया में वो पचपन हजार में लॉन्च होगा। वो जो यहाँ पे जो सारे ऑप्शन के साथ ये Mobile आ रहा है ना गाइस, प्राइस पचपन हजार बहुत कम है, मैं यही कहूंगा। अगर सैमसंग या दूसरा कोई भी ब्रांड होता वो इस स्पेसिफिकेशन के साथ जो Mobile है वो लॉन्च करता तो इसकी प्राइस डेफिनेटली अस्सी नब्बे हजार या लाख के आसपास होती। जहां पे जो पचपन हजार में I Q इस स्पेसिफिकेशन के साथ आ रहा है, जिन्होंने अपना एक नया टेबलेट इंडिया में लेकर आ गया है। लीजन सीरीज का जो टेबलेट है वो यहाँ पे इन्होंने अनाउंस कर दिया है। जो स्नैपड्रैगन एट जेन वन है वो इसमें प्रोसेसर रहेगा, 2.7 के रेजोल्यूशन वाली एलसीडी डिस्प्ले रहेगी। यहाँ पे बताया गया है कि एलसीडी डिस्प्ले रहेगी, एमोलेड और उस तरीके की डिस्प्ले आपको इसमें देखने नहीं मिलेगी। बारह जीबी वाला वेरिएंट होगा, दो सौ छप्पन जीबी वाला और वन टीबी वाला वेरिएंट भी यहाँ पे आपको अवेलेबल होगा। कैमरा सेटअप है उसमें आपको तेरह मेगापिक्सल का रेयर कैमरा है वो मिलता है, फ्रंट कैमरा है वो आपको एट मेगापिक्सल का यहाँ पे देखने मिलता है। यहाँ पे जो बैटरी है गाइस वो मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा कि जो बहुत ज्यादा कम है, मतलब कि यहाँ पे जो साढ़े छह हजार एम एच की बैटरी सिर्फ आपको देखने मिलती है, जो कि टेबलेट के मुकाबले बहुत ज्यादा मैं कहूंगा कि कम है। प्राइस की बात करूं वैसे तो इसकी प्राइस है वो लॉन्च हुआ है पैंतीस हजार रुपए में, पर यहाँ पे छह हजार का आपको इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है फ्लिपकार्ट गोड सेल में। तो आपको ये जो टेबलेट है वो अभी के टाइम पे तीस हजार रुपए में पड़ता है, ठीक है। कंपनियां बहुत बार ऐसी चीप हरकतें करती हैं क्योंकि उनके Mobile नहीं बिकते हैं, उसकी वजह से ये यहाँ पे अलग अलग ट्रिक लगाती है और उसी तरीके की ट्रिक लगाई है पोको ने। पोको एफ सिक्स जो कि एक डेडपूल लिमिटेड एडिशन बहुत ही जल्द लेके आने वाला है इंडिया में। जुलाई 26 को ही आप एडिशन है वो देखने मिलेगा एफ सिक्स में। बिल्कुल इन लोगों का ऐसे Mobile बिकता नहीं है तो अभी ऐसे तिगड़म लगा के कुछ ऐसे डेडपूल या फिर कोई भी दूसरे जो फैन एडिशन वाले Mobile निकाल के उनको बेचने की कोशिश करते हैं। पोको का वैसे तो ट्रस्ट बिल्कुल लोगों से चला गया है, तो अभी वो ट्राई कर रहा है कुछ ऐसे तिगड़म लगा के अपने Mobile बेचने का। मैं तो कहता हूँ इससे ज्यादा वो अपनी सर्विस में और अपने प्रोडक्ट में थोड़ा सा क्वालिटी में ध्यान दे दे, ज्यादा अच्छा होगा। और वैसे भी जो आप देख सकते हैं जो लुक वाइज बिल्कुल घटिया लग रहा है, हर जगह पे कोई लिमिटेड एडिशन डाल दे और मतलब कि उस तरीके की डिजाइन भी होनी चाहिए। और आप Mobile को देखिए गाइस, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा इसका ये डिजाइन है, वो डेडपूल की भी इंसल्ट कर रहे हैं सच कहूं तो। गाइस यहाँ पे अभी एप्पल की तरफ से भी एक बात ये आई है कि बहुत ही जल्द तो नहीं बट 2025 के एंड तक भी यहाँ पे जो एप्पल है वो अपना फोल्डेबल फोन है वो अनाउंस कर सकता है। वैसे तो एप्पल कह रहा है कि एप्पल की बात ऐसी आ रही है कि 2026 में ही लॉन्च करेगा, बट वो 2025 के एंड या 2025 के मिड तक भी जो फोल्डेबल फोन है वो अपना अनाउंस कर सकता है। सारी दुनिया ने जो फोल्डेबल फोन है वो दो साल से बना रहे हैं और रिलीज भी कर दिए, बट एप्पल ऐसा क्या इसमें रिसर्च कर रहा है पता नहीं, मंगल ग्रह पे जाके रिसर्च कर रहा है या उससे भी आगे जा रहा है, पता नहीं क्या कर रहा है, इतने टाइम से रिसर्च कर रहा है बट एक फोल्डेबल फोन अभी तक नहीं निकाल पाया है। देखते हैं क्या होता है, हमको तो लेना नहीं है, लेना होगा वो ले लेंगे फर्स्ट वर्जन भी और बाद में माथा पीट के पछताएंगे। अभी यहाँ पे बात आ रही है एक्स, एक तो यार ये नाम बदल लेते हैं, इससे भी दिमाग खराब हो जाता है। तो यहाँ पे जो ट्विटर है मतलब कि एक्स है, एक नया फीचर आ जाने वाला है जिसमें कि यूजर है वो अपने जो कमेंट बॉक्स है उसमें जो कोई भी लिंक प्रोवाइड करता है उसको डिसेबल कर सकता है। मतलब कि बहुत बार ऐसा होता है कि कोई प्रमोशन के लिए या कोई अलग पर्पस के लिए या कोई स्कैमर है वो फेमस ऐसे सेलिब्रिटी होते हैं या फेमस कोई ऐसे ट्वीट होते हैं, उसमें कमेंट में वो अपनी लिंक डाल देता है प्रमोशन के लिए या स्कैम करने के लिए। तो अगर जो यूजर है वो चाहे तो यहाँ पे जो अपने कमेंट में लिंक डिसेबल कर सकता है, जिससे कि कोई वहां पे लिंक पेस्ट ना कर पाए और कमेंट में वो लिंक ना डाल पाए। इस तरीके का फीचर बहुत जल्द ट्विटर में आ सकता है। अभी ये अच्छा है, जो स्कैमर है उससे थोड़ा सा यहाँ पे बचाव कर रहे हैं इस तरीके से। अभी यहाँ पे गाइस मेटा एआई में एक नया फीचर बहुत जल्द आपको देखने मिल सकता है, इसमें कि आप आपकी इमेज है उसको अलग अलग तरीके से पोर्ट्रेट कर सकते हैं और अलग अलग तरीके से जनरेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्क जकरबर्ग की अलग अलग यहाँ पे इमेज है उन्होंने जनरेट की है। कि मार्क जकरबर्ग ग्लेडिएटर होते तो कुछ इस तरीके के दिखते हैं। फिर यहाँ पे सोने की चेन पहनी हुई है उस तरीके का यहाँ पे मार्क जकरबर्ग को दिखाया गया है। तो इस तरीके की आप आपकी खुद की इमेज है इस तरीके से बना सकते हैं। मेटा एआई आपके फेस को डिटेक्ट करके इस तरीके से आपकी अलग अलग यहाँ पे इमेज और अलग अलग मॉडल डिजाइन यहाँ पे कर सकते हैं। उस तरीके का बहुत जल्द मेटा एआई में आपको फीचर देखने मिल सकता है। ठीक है, यहाँ पे मेटा एआई की तरफ से भी कुछ यहाँ पे आप देख सकते हैं पोस्ट किए गए हैं। ठीक है, और यहाँ पे मार्क जकरबर्ग ने भी पोस्ट किया है, इस तरीके के फीचर आए हुए हैं। अभी गाइस यहाँ पे व्हाट्सएप मेटा एआई में अभी हिंदी का सपोर्ट बहुत जल्द देखने मिल सकता है, ऐसी खबर आई है, बट मिल सकता नहीं है, मिल गया है गाइस। मैंने भी जो मेटा एआई है उसका यूज कर रहा हूँ और वहां पे अभी हम हिंदी का हमको सपोर्ट देखने मिलता है, मतलब कि हम यहाँ पे हिंदी में बात कर सकते हैं। हम कुछ भी इनको हिंदी में यहाँ पे बताएंगे तो वो हमको हिंदी में आंसर देता है मेटा एआई, और हिंदी में हम कोई प्रॉम्प्ट डाल के देते हैं इमेज क्रिएशन के लिए तो वो यहाँ पे इमेज क्रिएट करके भी हमको देता है। तो यहाँ पे अभी मेटा एआई ये सपोर्ट करने लगा है, हिंदी लैंग्वेज है वो। और उसके अलावा गाइस यहाँ पे मेटा एआई का लामा 3.1 अनाउंस कर दिया है, जो कि डायरेक्टली टक्कर देगा और डायरेक्टली कम्पीट करेगा ओपन एआई के चैट जीपीटी 14 मिनी को, जो मैंने दो तीन दिन पहले जो न्यूज में बताया था जीपीटी 14 मिनी है वो आ गया है, जो कि बहुत कम प्राइस में है, उसी को डायरेक्टली कम्पीट करेगा और बहुत उससे भी ज्यादा डेटा की कंपेटिबिलिटी के साथ ये जो लामा 3.1 जो मेटा का एआई है वो अवेलेबल हो गया है। अभी गाइस यहाँ पे मानव आंख की नकल करते हुए एक नया रोबोटिक आंखें हैं वो बनाई गई है, बिल्कुल मेल खाती है एक मानव आंखों की तरह। भी अच्छे कैमरा हो, कहीं पे कहीं ना कहीं डिफोकसिंग मोशन का जो है वो प्रॉब्लम होती है कैमरे में, जो रोबोटिक आईज है उसमें जो कैमरे अटैच करते हैं उसमें, ठीक है, तो पूरी तरीके से उसको थोड़ा सा सोल्व करते हुए पूरी तरीके से जो मानव की जो आंखें हैं को ही पूरी तरीके से ध्यान में रखते हुए नया कैमरा यहाँ पे इस तरीके का रोबोटिक आंखों के लिए बनाया गया है, जिससे कि जो रोबोट है वो बहुत ही अच्छी तरीके से सब कुछ यहाँ पे विजुअली देख पाए, मतलब कि इससे और अच्छी जनरेशन वाले रोबोट हमको अभी देखने मिलेंगे। अभी तो सिर्फ इस पे ट्रायल चल रहे हैं, जब ये पूरी तरीके से मतलब कि दो तीन साल में पूरा हो जाएगा, तब अलग लेवल पे जो रोबोट है वो काम कर पाएंगे। iOS 18 का डेवलपर बेटा 4 का अपडेट आ गया है, तो आईफोन ने यहाँ पे रोल आउट कर दिया है। यहाँ पे आपको एक मेन फीचर मिलता है जो कि एंड्रॉइड में एक साल से पहले से मिल रहा है, आरसीएस मैसेजिंग का सपोर्ट आपको देखने मिलेगा। अभी आरसीएस मैसेजिंग क्या है बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं है, तो एंड्रॉइड में बहुत टाइम से आ गया, एक साल से ये अपडेट आ गया है, जिसमें कि अगर आप एक तरीके से ये व्हाट्सएप की तरह ही होता है, बट आपके नंबर थ्रू आप चैट कर पाएंगे। Mobile में जो सिम है उसमें टावर नहीं है, कनेक्टिविटी है वो नहीं है, तो आप वाईफाई के थ्रू यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं आपके नंबर से। तरीके का यहाँ पे जो ऑप्शन है वो आरसीएस मैसेजिंग का मिलता है, जो कि सेंड होगा आपके सिम के नंबर से, बट यहाँ पे इंटरनेट के थ्रू होगा। तो ये यहाँ पे आरसीएस मैसेजिंग का सपोर्ट अभी एप्पल में भी मिल गया है, जो कि एक साल पहले एंड्रॉइड में मिल गया था। तो गाइस कल मैंने एक बात की थी कि भाई जो बजट लॉन्च हुआ है उसमें जो पांच परसेंट कम की गई है इंपोर्ट ड्यूटी है उसको, जो Mobile और दूसरे जो इलेक्ट्रॉनिक है छोटे मोटे डिवाइस है उसके लिए। तो यहाँ पे जो Mobile एंड चार्जर के जो प्राइस है वो भी हमको अभी मार्केट में थोड़े कम होते हुए देखने मिल सकते हैं। जो यहाँ पे ये जो बजट जारी किया गया है और यहाँ पे इंपोर्ट ड्यूटी जो कम की गई है उसकी वजह से हमको यहाँ पे जो Mobile और चार्जर के प्राइस कम होते हुए देखने मिल सकते हैं बहुत जल्द हमारी इंडियन मार्केट में। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल फिर से मजेदार Tech News के साथ। अगर आपको टेक में इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।